प्रेंड मेरा नाम है क्रिश्ना और मैं स्वागत कहता हूं अपने यूटूब चैनल साइनिंग ज्यान में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अपना जो ड्रीम 11 एकाउंट है उसे ऑफिसल जो ओरिजिनल एकाउंट है उसे डाउनलोड किसे करें उसम अपना टीम केसे बनाओं तो चलिए सुरू करते हैं अपने वीडियो को तो सबसे पहले आपको गुगल आपन कर लेना है गुगल आपन कर लेने बाद आपको सर्च करने ड्रीम 11 एपी के डाउनलोड सर्च कर लेने बाद आपको ऊपर में जो पहला ऑप्शन दीख रहा है क्लिक करने बाद देखिए आपको नीचे में डाउनलोड एप का उप्शन आ रहा है डाउनलोड एप के ओप्शन पे क्लिक किजिए देखिए मेरा ये Dream 11 एप जो है डाउनलोड होने लगा दोस्तो दाउनलोड हो जाने के बाद सबसे पहला आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल कर लेने के बाद कुछ समय लगेगा आपको इस्टॉल होने में इंस्टॉल हो जानेक बाद इसे उपन कर लिजेगा दोस्तों थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन जरूर देखें आपको जरूर समझ में आएगा देखें मेरा ये ड्रीम एलेवन एपे के अब डाउनलोड होके उपन कर लेना है अब अधिया आपका नहीं बना है तो पहले इसे रेइस्टर कर ले तो मेरा पहले बना हुआ है इसलिए मैं इसे लोगिन पर किलिक करता हूँ लोगिन पर किलिक देखें नीचे में आपको लोगिन का उप्शन आ रहा है एक ओटोपी आएगा ओटोपी देखिए यहां से अपने आप समिटेट ले लेगा देखिए मेरा ड्रीम 11 जो एप है यह अपने आप लॉग इन हो गया ठीक है लॉग इन हो जाने को आपको किसी एक में आपको लगाना है आपको बहुत से कॉंटाइस देखने को मिल जाएगी टीम के निशे में चलिए अपको दिखा देते हैं देखिए और इस पर आपको लगा की दिखा देता हूं देखिए उस पर किलि करने के बाद आपको अप्शन आया उसमें आपको 100 पोइंट मिलेगा 100 point में आपको 11 team 11 खिलाडे चुनना है ठीक है 100 point में आपको चुनना है 11 खिलाडे तो चलिए हम start करते हैं 11 हम आपको बता देते हैं आप अपना team बना लीजेगा चलिए हम इसे तरह कर लेते हैं आपको wicket keeper, best man, all rounder, bullet सब को चुनना है एक team का maximum 7 खिलाडे हो सकता है 7 खिलाडे से अधिक आपका एक team का खिलाडे नहीं रह सकता तो इसलिए 7 खिलारी maximum एक team कर रह सकता है तो आप अपना team बना लीजेए मेरा team level बन चुका है यहां से देखिए मेरा team बन चुका है अब यहां से आपको एक option आएगी captain, captain, vice captain चुननेगा, ठीक है, तो मैं धोनी को captain चुन लेता हूँ, उसके बाद, किसी को, भाव डुबलिस को, कप्तान चुन लिया, मैंने, उसके बाद, आपको save team पे click करना है, join context पे click करना है, join context पे देखिए, आपका यहां से join context पे click कीजिए, आपका content जो है, वो join हो गया है, आपका जो team है, वो बन गया, आपना team को यहां से देख सकते हैं, ठीक है, अगर गाइज, अभी तो आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो सबसे पहले subscribe करके bell icon को और पे कर दिजिए, ताकि जैसे मैं कोई नय वीडियो upload करो, तो सबसे पहले notification आपको मिले, और हाँ दोस्तों, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, अधी अच्छा लगा हो, तो प्रेश सेर किजिए, लाइक किजिए, कॉमेंट किजिए, धन्यवाद,